हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे board exam 2023 में हिंदी की कॉपी सही तरीके से किस प्रकार से भरें। सो स्टूडेंट देख सकते हैं हमने कॉपी भर के प्रॉपर तरीके से आपको बताया हुआ है कि board exam में कॉपी को किस प्रकार से भरना चाहिए। यह वीडियो क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सो स्टूडेंट वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि board exam में हमें हिंदी की कॉपी किस प्रकार से भरनी है। स्टूडेंट जो आपको कॉपी मिलेगी, कॉपी का फ्रंट पेज कुछ इस प्रकार से होगा जिन्हें आपको फिलअप करना रहता है। तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले आपको यहाँ पे फिलअप करना है अपना रोल नंबर, जो भी आपके एडमिट कार्ड पे दिया गया होगा उसको सही तरीके से मिला करके इस board exam की कॉपी के फ्रंट पेज में आपको भरना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना शब्दों में अनुक्रमांक भरना है। उसके बाद यहाँ पे अपना विषय भरना है और प्रश्न पत्र में स्टूडेंट सिर्फ आपको केवल भरना है। और जो आपको प्रश्न पत्र मिलेगा उस प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक जो भी दिया गया रहेगा इसमें आपको फिलअप करना है। आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा किस प्रकार से वह अंकित संकेतांक होता है। उसके बाद यहाँ पे परीक्षा का दिन भर देना है। उसके बाद यहाँ पे परीक्षा का तिथि यानी कि परीक्षा डेट भर देना है और यहाँ पे पॉली भर देना है। यदि आपका एग्जाम नौ बजे से हो रहा होगा तो यहाँ पे प्रथम पाली भर देंगे। यदि आपका एग्जाम दो बजे से हो रहा होगा तो यहाँ पे क्या करेंगे आप द्वितीय पाली भर देंगे। और यहाँ पे केंद्र का नाम आपको भरना है, यानी कि जहाँ पर आप एग्जाम दे रहे हैं आपके एडमिट कार्ड पर केंद्र का नाम होगा तो वही केंद्र का नाम यहाँ पे फिलअप कर देना है। बाकी यह सब जानकारी आपको नहीं भरनी, यह कक्ष निरीक्षक द्वारा भरी जाएगी। उसके बाद स्टूडेंट board exam 2023 में आपको ओएमआर शीट भी मिलेगी, तो ओएमआर शीट को भी आपको फिलअप करना है। तो जो क्वेश्चन नंबर एक से बीस बहुविकल्पी क्वेश्चन आएंगे उनका आंसर आपको क्या करना है, ओएमआर शीट पर आपको देना है। तो आइए अब हम देखते हैं कि किस प्रकार से हम board exam में कॉपी लिखेंगे। स्टूडेंट यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास कक्षा दस दो हज़ार तेईस का क्वेश्चन पेपर है जो कि हिंदी का है। तो आप देख सकते हैं आपको समय मिलते हैं तीन घंटे पंद्रह मिनट, जो कि पंद्रह मिनट क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के लिए दिए जाते हैं और तीन घंटे क्वेश्चन पेपर को हल करने के लिए दिए जाते हैं, जो कि आपका पूर्णांक होता है सत्तर नंबर का। स्टूडेंट यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न पत्र दो खंडों अ एवं ब में विभाजित है। तो खंड अ में स्टूडेंट बीस बहुविकल्पी क्वेश्चन आते हैं जिनका आंसर आपको क्या करना होता है, ओएमआर शीट पे देना होता है। और जो खंड ब होता है, खंड ब में आपके पचास नंबर के टोटल क्वेश्चन आते हैं। ये आप यहाँ तक देख सकते हैं यह खंड अ में क्वेश्चन बीस बहुविकल्पी क्वेश्चन है। उसके बाद यहाँ से स्टार्ट होता है आपका खंड ब। खंड ब में टोटल पचास नंबर का क्वेश्चन होता है। तो मान लीजिए सबसे पहले यह क्या है, प्रश्न संख्या वन, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यहाँ पे हमें दो गद्यांश दिया गया है अथवा करके, इन दोनों में से किसी एक का हमें उत्तर देना है। तो मान लीजिए यदि हमें इस वाले गद्यांश का उत्तर देना है तो हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले हे भगवान से लेकर के डॉट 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 अंधा बना रही है लिखकर उसके बाद हम क्या करेंगे, इसका संदर्भ लिखेंगे, रेखांकित अंश की यहाँ पे व्याख्या करेंगे और इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। तो यहाँ पे जो लाइन यहाँ से यहाँ तक रेखांकित की गई है इसका हम क्या करेंगे, व्याख्या करेंगे। तो स्टूडेंट आइए हम देखते हैं किस प्रकार से इसका व्याख्या करेंगे। तो स्टूडेंट सबसे पहले यहाँ पे डाल लेना है आपको खंड ब। खंड ब डाल लेने के बाद आपको क्या करना है, इस प्रकार से प्रश्न संख्या वन लिख देना है, क्योंकि यह क्वेश्चन नंबर वन के अंतर्गत आ जिसका हम उत्तर देने जा रहे हैं। तो आपको खंड अ डाल लेना है और प्रश्नोत्तर संख्या वन, उसके बाद हे भगवान से डॉट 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 अंधा बना रही है, यहाँ तक आपको डाल लेना है। उसके बाद ब्लैक पेन से आपको संदर्भ लिखना है। यदि आप उस गद्यांश को पढ़े होंगे तो वह गद्यांश ममता नामक अध्याय लिया गया है और जिसके लेखक जयशंकर प्रसाद जी हैं।
तो इस प्रकार से आप लिख देंगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में संकलित ममता नामक अध्याय से लिया गया है, जिसके लेखक जयशंकर प्रसाद जी हैं। इस प्रकार से क्या करना है, आपको बना करके संदर्भ लिख देना है। उसके बाद स्टूडेंट हम आगे देखते हैं, आगे आपको किस प्रकार से लिखना है। इस प्रकार से आपने संदर्भ लिख दिया। उसके बाद आपको क्या करना है, रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या दिया गया है, गद्यांश की रेखांकित अंश का भाव स्पष्ट कीजिए, यानी कि रेखांकित लाइनों का क्या करना है, आपको व्याख्या करना है। तो इस प्रकार से क्या करना है, आपको डालना है रेखांकित अंश की व्याख्या। रेखांकित अंश की व्याख्या डालने के बाद आपको इस प्रकार से व्याख्या लिख देना है स्टूडेंट। उसके बाद यह जो तीसरा क्वेश्चन है आप देख सकते हैं क्या है। तीसरा क्वेश्चन है, ममता द्वारा किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया। यह भी क्वेश्चन आपका दो नंबर का है। तो आपको क्या करना है, यह तीसरा डाल के इस प्रकार से आपको क्या करना है, इसका उत्तर लिख देना है। और स्टूडेंट आपको एक बात विशेष याद रखना है कि आपको board exam की जो कॉपी मिलेगी, प्रत्येक कॉपी में नीचे इस प्रकार से आपको अपना रोल नंबर लिख देना है, जिससे कि आपकी कॉपी नहीं चेंज होगी। यह स्टूडेंट ऑफिशियल नोटिस है कि आपको board exam के प्रत्येक पेज पर आपको अपना रोल नंबर लिखना है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे। तो आइए स्टूडेंट अब हम आगे देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा, क्वेश्चन नंबर दूसरे में क्या दिया गया है, दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तीन प्रश्नों का उत्तर देना, प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का है, तो यहाँ से भी आपको छः नंबर आसानी से मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं चरण कमल बंदो हरि राई। उसके बाद आइए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। तो नेक्स्ट पेज पे स्टूडेंट यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं यह पद्यांश दिया गया है और यहाँ पे तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। या तो आप इन तीनों क्वेश्चन का आंसर दीजिए इस पद्यांश को पढ़ के, या फिर अथवा करके आपको दूसरा ऑप्शन दिया गया है जो कि यहाँ पे देख सकते हैं यह दूसरा पद्यांश है। इस पद्यांश को पढ़ करके इन तीन क्वेश्चन का आपको क्या करना है, उत्तर देना है। तो किस प्रकार से लिखेंगे आइए देखते हैं। तो स्टूडेंट यह जो पद्यांश आ रहा है यह क्वेश्चन नंबर दूसरे में आ रहा है, तो आपको क्या करना है, इस प्रकार से डालना है प्रश्नोत्तर संख्या दो। इस प्रकार से डाल के स्टूडेंट जैसे कि मान लीजिए यदि हम पहले वाले पद्यांश का हल करने जा रहे हैं तो पहले स्टार्टिंग में था चरण कमल बंदव हरिराई, तो हम यहाँ पे डाल लेंगे चरण कमल डाट डाट डाट, फिर लास्ट में यहाँ पे क्या है बंदव तिही पाई, तो हम यहाँ पे डाल लेंगे बंदव तिही पाई, इस प्रकार से डालेंगे। उसके बाद हम इसका संदर्भ लिखेंगे। तो पद्यांश का संदर्भ किस प्रकार से लिखा जाता है, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के खंड काव्य में संकलित पद नामक अध्याय से लिया गया है, जिसके रचयिता सूरदास जी हैं। तो आपको क्या करना है, इसमें जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं उनको क्या करना है, ब्लैक पेन से लिखना है। और यहाँ पे ऐसे दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। आपको इसमें क्या करना है, अब रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। तो यहाँ पे इस प्रकार से ब्लैक पेन से डालेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या। उसके बाद क्या करेंगे, जो लाइन रेखांकित की गई है उसका जो भी अर्थ होगा क्या करेंगे आप यहाँ पे व्याख्या करके लिख देंगे। और यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन देख सकते हैं क्या है, उपर्युक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है। तो इसमें आप देख सकते हैं जो भी अलंकार होगा, यानी अंश की पंक्तियों में जो भी अलंकार होगा आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन नंबर तीसरे में यानी अलंकार वाले में इसमें लिख देना है जो भी अलंकार होगा उन पर। स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर आपको नीचे वीडियो के कमेंट में देना है कि यह कौन सा अलंकार है इस लाइन में। उसके बाद इस प्रकार से देख लिए। उसके बाद स्टूडेंट आएगा question number third. Question number third में देख सकते हैं क्या दिया गया है।
दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित अनुवाद कीजिए। क्या करना है, दो दिए गए हैं, दो में से किसी एक का संदर्भ और अनुवाद करना है। तो संदर्भ करेंगे दो नंबर, अनुवाद करेंगे तीन नंबर, यानी यहाँ से पाँच नंबर आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ से आप इसका किस प्रकार से हल करेंगे, तो यह हमारा क्या है क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड को किस प्रकार से हल करेंगे, इस प्रकार से आप डालेंगे प्रश्नोत्तर संख्या तीन। मान लीजिए कि हम इसका करने जा रहे हैं अनुवाद व संदर्भ, तो इस प्रकार से हम डालेंगे ऐसा नगरी से लेकर के डॉट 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 भाषायाम कारितः तक। तो उसके बाद हम संदर्भ डालेंगे और संदर्भ किस प्रकार से लिखेंगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के वाराणसी पाठ से लिया गया है, इस प्रकार से लिख देंगे। और इसमें क्या करेंगे, आप व्याख्या कर देंगे, यानी कि अनुवाद कर देंगे। जो भी यहाँ से यहाँ तक लाइन है इसका जो भी मतलब होगा इसका क्या करेंगे, अनुवाद कर देंगे। तो इस प्रकार से करना है। और इस प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फोर दिया गया है, जिसका भी क्या करना है, यह पद्यांश संस्कृत पद्यांश दिया गया है, इसका भी संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। तो किस प्रकार से करेंगे, तो यहाँ पे इस प्रकार से डालेंगे प्रश्नोत्तर संख्या फोर, उसके बाद संदर्भ डालेंगे, संदर्भ जिस भी चैप्टर से लिया गया होगा इस प्रकार से लिख देंगे। उसके बाद जहाँ से जहाँ तक का अनुवाद करना होगा वहाँ से वहाँ तक लिख देंगे आप। उसके बाद अनुवाद हेडिंग डाल के इस प्रकार से इसको लिख देंगे। उसके बाद स्टूडेंट जब आप आगे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं क्या दिया गया है, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्न में किसी एक का उत्तर दीजिए। आपको क्या करना है, खंड काव्य का उत्तर देना है। तो यह जिला के अकॉर्डिंग अलग अलग चलता है, तो आपके जिले में भी जो भी चलता होगा प्रश्नोत्तर संख्या पाँच डाल के क्या करेंगे, खंड काव्य को लिख देंगे। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सिक्स में देख सकते हैं क्या दिया गया है, दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए, जो कि यदि आप जीवन परिचय लिखते हैं तीन नंबर, यदि एक रचना लिखते हैं तो आपको दो नंबर मिलेंगे, यानी टोटल कुल मिला के आपको पाँच नंबर यहाँ से मिल जाएंगे। इसमें आप देख सकते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, यानी तीन में से किसी एक आपको जीवन परिचय लिखना है। जैसे मान लीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का उत्तर लिखने जा रहे हैं तो क्या करेंगे, इस प्रकार से हम डालेंगे प्रश्नोत्तर संख्या छः, उसके बाद जयशंकर प्रसाद, इस प्रकार से डालेंगे। उसके बाद जीवन परिचय लिखेंगे स्टूडेंट इस प्रकार से ब्लैक पेन से। उसके बाद इसको क्या करेंगे, अंडरलाइन भी ब्लैक पेन से कर लेंगे। तो यहाँ पे स्टूडेंट आपको क्या करना है, board exam ki copy में राइट साइड में इस प्रकार से बॉक्स बना करके संक्षिप्त परिचय लिख देना है, जैसे कि नाम, जन्म, जन्म स्थान, पिता का नाम, रचनाएं, मृत्यु। तो नाम जयशंकर प्रसाद, जन्म अठारह सौ नवासी ईस्वी में, जन्म स्थान काशी, पिता का नाम बाबू देवी प्रसाद और रचनाएं क्या है, चंद्रगुप्त कामायनी, मृत्यु इनकी उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में हो गई। तो इस प्रकार से लिखना है। उसके बाद आपको क्या करना है, इस प्रकार से इनका जीवन परिचय लिख देना है, जिस प्रकार से हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। लिखकर जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं उनको क्या करना है, आपको ब्लैक पेन से लिखना है। सो स्टूडेंट यदि आप इनका जीवन परिचय भी देखना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके इनका जीवन परिचय आप देख सकते हैं। उसके बाद स्टूडेंट रचनाएं हेडिंग डाल के इनकी रचनाएं लिख देनी है, जैसे कि कामायनी, गोदान गमन, चंद्रगुप्त इत्यादि। इस प्रकार से क्या करना है स्टूडेंट, board exam की आपको कॉपी प्रॉपर तरीके से भरनी है, जिससे कि board exam में आपके अच्छे से अच्छे मार्क्स मिल सके। सो स्टूडेंट वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहें।